नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कन्या राशि वाले जातकों के लिए 10 दिसंबर 2020 से लेके 14 दिसंबर 2020 तक का समय कैसा रहेगा, इन पाँच दिनों में कौन-कौन सी घटनाएँ घटित होंगी और कौन-कौन सी खुशखबरियाँ आपको प्राप्त होंगी। दोस्तों देखिए, इस पाँच दिनों में 10 दिसंबर से शुरुआत होगी अगहन माह के कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि से और अगहन माह के कृष्ण पक्ष की अंत यानी कि 14 दिसंबर को अमावस्या तिथि से अंत होगी। दोस्तों, इस दरमियान चंद्रमा कन्या राशि यानी आपके स्वयं की राशि में गोचर करते हुए और तुला राशि और वृश्चिक राशि में गोचर करेंगे, यानी कि आपके स्वयं की राशि में यानी आपके प्रथम लग्न में और द्वितीय भाव धन भाव में और तृतीय यानी पराक्रम भाव में गोचर करेंगे। और इस समय देखिए और ग्रहों की अगर बात की जाए तो देखिए सूर्य चूंकि इस समय वृश्चिक राशि में रहेंगे आपके तीसरे भाव में और बृहस्पति मकर राशि में रहेंगे, शनि देव भी मकर राशि में रहेंगे और यहाँ पर शुक्र जो है तुला राशि में, बुध भी वृश्चिक राशि में रहेंगे और राहु अपनी उच्च की राशि वृषभ राशि में, केतु अपनी उच्च की वृश्चिक राशि में रहेंगे। दोस्तों, यहाँ पर कुछ शुभ संयोग भी बन रहे हैं। दोस्तों, इन तमाम ग्रह गोचरी स्थिति इन सब का सटीक मूल्यांकन एवं विश्लेषण करके आपको हम बताएंगे कन्या राशि वाले जातकों कि यह पांच दिन आपके लिए कैसा रहेगा, यानी कि 10 दिसंबर से लेके 14 दिसंबर 2020 तक का आपका समय कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा रहेगा, आपका कारोबार कैरियर कैसा रहेगा, साथ ही दाम्पत्य जीवन लव लाइफ कैसा रहेगा, पारिवारिक संबंध कैसे रहेंगे, इन तमाम चीजों के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। लेकिन दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए। दोस्तों, इन पांच दिनों में ऐसी कौन सी घटनाएं हैं जो होकर रहेंगी? दोस्तों, कुछ ऐसी खुशखबरियां भी प्राप्त होने वाली है। दोस्तों, सबसे पहले अगर हम बात करें कैरियर की शुरुआत करें तो देखिए सब कुछ के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन कैरियर आपका बहुत शानदार रहने वाला है। कैरियर और बिजनेस की बात करें तो कैरियर बिजनेस में लाभ की स्थिति बनी रहेगी। इस दरमियान आपको धन का लाभ होगा और कई तरह के आप कार्य करते नजर आएंगे। खासकर देखिए दोस्तों, 14 दिसंबर को सूर्य ग्रहण भी लग रहा है, इस कारण खास महत्व बन जाता है आपके लिए, काफी ज्यादा प्रभावशाली भी बन जाता है इन पांच दिनों के लिए। दोस्तों, आपका काफी दिनों से जो धन का इंतजार कर रहे थे वो खत्म होता नजर आएंगे, यानी कई लाभ की स्थितियां आपके लिए बनी रहेंगी। आपको इसमें यानी कि कई तरह से अपने मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होता हुआ दिखाई देगा और अपने कार्य को आप गति देंगे, तेज विस्तार देते नजर आएंगे। आपको आकस्मिक रूप से धन का लाभ भी होगा, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से लाभ होगा इन पांच दिनों में। कन्या राशि वाले जातकों, आपके कैरियर में उच्च पद की प्राप्ति हो सकती है। पद प्रमोशन को लेकर जो समस्याएं चली आ रही थी वो अब दूर होंगी, लेकिन अपने स्टाफ के लोगों के साथ किसी के साथ मतभेद की स्थितियां बन सकती हैं, किसी के साथ अनबन हो सकती है। चूंकि हमने पहले कहा कि यह घटनाएं होकर रहेंगी तो अपने बॉस को और अपने स्टाफ के लोगों को मिला के उनसे बातचीत करके आगे बढ़ने की आवश्यकता होगी, नहीं तो ये विवाद आपको तरक्की से रोक देगा। तो कैरियर और व्यवसाय, इन दो चीजों में आपको बहुत सावधानी बरतने की आवश्यकता रहेगी यहाँ पर कन्या राशि वाले जातकों के लिए।
अब चूंकि देखिए कन्या राशि वाले जातकों, अब अगर हम बात करें आपके यहाँ पर विस्तार से चर्चा करें कि आपका धन में कितना लाभ होगा और कितना ज्यादा आपको करियर में, तो देखिए यहाँ पर आपको धन में निवेश करने से पहले दो बार सोचना जरूर चाहिए, क्योंकि गलत तरीके से कहीं प्रॉपर्टी वगैरह में निवेश ना करें, ना सोने चांदी में करें, बल्कि आप आकस्मिक रूप से अगर लॉटरी सट्टा में करते हैं तो कुछ कम लगा के करें तो फायदा होगा। यह किसी के दूसरे के कहने पर आप ना पैसा लगाएं। वैसे तमाम ग्रह गोचरी यह कह रही हैं, तमाम शुभ संयोग कह रहे हैं कि धन का लाभ होगा और सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो निश्चित तौर पे आपको लाभ जरूर दिखाई देगा। अब बात करें अगर हम आपके स्वास्थ्य की, तो देखिए कन्या राशि वाले जातकों को इन पांच दिनों में कुछ सकारात्मक दृष्टिकोण यानी अपनी सोच को रखना है। अपने स्वास्थ्य के प्रति आपको लापरवाही नहीं बरतनी है, आपको थोड़ा आराम करने की जरूरत होगी। आप ज्यादा मेहनत और काम की वजह से थकान महसूस हो सकती है और किसी के यानी कि बातों को आप समझने की कोशिश करें और इस समय आप अपने फिटनेस को लेकर काफी ज्यादा ध्यान दें, खान पीन के मामले में ध्यान दें और दूसरों की सलाह को भी मानने की आवश्यकता रहेगी। साथ ही साथ अगर आप कहीं जैसे कि सुबह सुबह टहलने जाते हैं, रनिंग करते हैं या क्रिकेट वगैरह खेलते हैं, खेल कूद करते हैं, तो उपयोगी सामान लेकर चले और साथ ही साथ आपको भाग दौड़ में ज़्यादातर नहीं करना है, बल्कि धीरे धीरे चलने की आवश्यकता रहेगी, नहीं तो पैरों में मोच आने की संभावनाएं बन जाती है। कन्या राशि वाले जातकों, अगर हम बात करें आपके दाम्पत्य जीवन की, तो दाम्पत्य जीवन आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में तमाम स्थितियां काफी अच्छी निर्मित देखने को मिलेगी। आपके जीवन साथी के साथ बेहतर तालमेल देखने को मिलेगा, लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जिसकी वजह से घरेलू संबंधों में थोड़ी सी यानी कि मनमुटाव आ सकता है। आपके घर में किसी सदस्य की वजह से आपके जीवन साथी के साथ थोड़ी सी अनबन की स्थिति बन सकती है। हालांकि जीवन साथी का सहयोग आपके लिए बहुत मायने रखेगा। आपके जीवन साथी बहुत ज्यादा आपको यानी कि लाभ, धन में भी लाभ कराएंगे और साथ ही साथ आपके कार्य स्थल पर सहयोग करते नजर आएंगे। तो कन्या राशि वाले जातकों को इन पांच दिनों में 10 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर तक बीच काफी लाभ की स्थिति आपके लिए बनी रहेगी। दोस्तों, इस दरमियान अगर हम आपके लव लाइफ की बात करें और पारिवारिक संबंध की बात करें तो देखिए पारिवारिक संबंध आपका बेहतर रहने वाला है। पारिवारिक संबंध में आप कुछ नया करते दिखेंगे, कुछ नई जिम्मेदारियां मिलती नजर आ रही हैं। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ ऐसे कार्य होंगे जिनको आप बखूबी तरह से निभा पाएंगे और लव लाइफ में भी तमाम दूरियां खत्म होंगी, लेकिन तीसरे पक्ष की वजह से कुछ मतभेद की स्थितियां बन सकती है, इसलिए तीसरे पक्ष को दखल ना देने दें। यह समय में अपने संबंधों को और अपने किस्मत दोनों को आप आजमा चुके हैं, तो इस समय अपने साथी से झूठ ना बोले, लव पार्टनर से झूठ ना बोले, उनके साथ एंजॉय करना चाहते हैं उनसे, उनके साथ आप ताक झांक ना करें। अगर सब किसी भी संबंध को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपने यानी लव पार्टनर के साथ हंसी मजाक करने से बहुत ज़्यादा आदत नहीं करनी चाहिए, बल्कि उनके बातों को समझना चाहिए, उनके जज्बातों को। उनके साथ हालांकि आप घूमने फिरने का मन बना सकते हैं, तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। तो कन्या राशि वाले जात को अपने गुस्से पर भी आपको काबू रखने की आवश्यकता होगी। बात करें स्टूडेंट की, तो देखिए पढ़ाई पे फोकस तो बना रहेगा, लेकिन अपने दोस्तों के साथ एंजॉय करते नजर आएंगे। दोस्तों के साथ अगर आप घूमते फिरते हैं तो थोड़ा सा मनमुटाव की स्थिति बन सकती है, लड़ाई झगड़े से बचना होगा।
तो यहाँ पर कुल मिला के ये जो पांच दिन रहेगा कन्या राशि वाले जातकों के लिए कुछ ऐसी घटनाएं हैं जिनसे उनको सावधानी भी बरतनी है। और दोस्तों, जब आप पूरा वीडियो देखते हैं तो पूरी जानकारी आपको मिलती है। अधूरी जानकारी आप अधूरी वीडियो छोड़ते हैं तो अधूरी जानकारी मिलती है, इसलिए पूरा वीडियो अवश्य देखें। तो कन्या राशि वाले जातकों, ये पांच दिन काफी आपके लिए अच्छा रहने वाला है। कुछ मामलों में आपको सावधानी बरतनी होगी। तो यहाँ पर करियर में भी आपको ध्यान देना है, अपने बिजनेस व्यापार को लेकर भी ध्यान देना है, अपने घरेलू संबंधों के बारे में भी। तो कन्या राशि वाले जातकों, ये था आपका पांच दिन का कन्या राशिफल, यानी 10 दिसंबर से लेकर 14 दिसंबर 2020 तक का। तो दोस्तों, जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनि।